Renuka Rani Singh Mahadev channel में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। आज मैं एक रुचिकर कथा लेकर उपस्थित हुई हूँ, सिंह के शावक की। उसकी माँ गर्भवती थी, वह शावक अभी उसके पेट में ही था। वह सिंहनी शिकार को निकली कि तभी एक शिकारी ने उस पर तीर चलाकर उसका वध कर दिया। मरने से पूर्व सिंहनी ने एक शावक को जन्म दिया। बिना माँ के उस शावक को वन में भटकते देख हिरणों के एक झुंड को उस पर दया आ गई और उन्होंने उसे अपने झुंड में सम्मिलित कर लिया। उनके साथ पलते पलते वह शावक भूल ही गया कि वह सिंह है। इसके विपरीत वह स्वयं को हिरन ही समझने लगा। जैसा सब हिरन करते वह भी करता। एक दिन एक वयस्क सिंह बन के उस कोने में पहुँचा जहाँ हिरणों का यह झुंड रहा करता था। उसको देखकर सारे हिरन भागे और उन भागते हिरणों को देखकर वह सिंह भी भागा। उस दूसरे वयस्क सिंह को यह देखकर बड़ा आश्चर्य हुआ। उसने हिरणों को छोड़कर उस सिंह को पकड़ा और उससे पूछा कि वह क्यों भाग रहा है। वह सिंह डरता घबराता बोला कि वह तो हिरन है, सिंह नहीं है। उस वयस्क सिंह को उसका उत्तर सुन बड़ा अचरज हुआ कि एक सिंह स्वयं को हिरन समझ रहा है। उसके भ्रम को दूर करने के उद्देश्य से वह उस सिंह को लेकर नदी किनारे पहुँचा और उससे बोला, पानी में झाँक कर देख कि तुझमें व मुझमें क्या अंतर है। पानी में अपनी परछाई देखते ही और यह देखते ही कि उसमें और निकट खड़े सिंह में कोई अंतर नहीं है, उस सिंह की दहाड़ वापस आ गई। उसे याद आ गया कि वह भी तो एक सिंह ही है। हम भी ऐसे ही परमात्मा का अंश हैं, पर जैसे वह सिंह हिरणों के मध्य अपने सत्य स्वरूप को भुला बैठा था, ऐसे ही हम भी अपने मूल स्वरूप को भूलकर मन व इंद्रियों को ही सब कुछ मान बैठे हैं। वेदांत कहता है कि जिस प्रकार सर्वत्र समभाव से स्थिति महाकाश व घड़े में स्थित आकाश को अभिन्न माना जाता है, वैसे ही हमारे अंदर उपस्थित जीवात्मा व अंतर्यामी परमात्मा में भी अविच्छिन्नता असंदिग्ध है। हमारी अपनी आसक्तियाँ ही हमारे भटकाव का कारण है तथा उन पर विजय प्राप्त करके ही जीवात्मा को परम धाम की प्राप्ति होती है।